Hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Sejal Mishra. So guys, आज के टॉपिक के अंतर्गत हम गुलाम वंश, जिसके संस्थापक कौन है, कुतुबुद्दीन ऐबक है, के बारे में एकदम अच्छे से पढ़ेंगे। गुलाम वंश क्या है, इसमें वैसे तो 11 शासक हुए हैं, मगर यहाँ पे हम चार मुख्य शासक के बात करेंगे, जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान और बलबन है, ठीक है। गुलाम वंश का दूसरा नाम मामलुक वंश भी है, ठीक है। तो आप इससे थोड़ा सा भी घबराइएगा मत कि मामलुक वंश अलग है, गुलाम वंश अलग है, ठीक है। तो चलिए और भी हम इसके बारे में जानना प्रारंभ करते हैं। गुलाम वंश का अन्य नाम मामलुक वंश, जैसा कि मैंने आप सबको पहले ही बता दिया, ठीक है। और इसके संस्थापक कौन है, कुतुबुद्दीन ऐबक है। आपके मन में यह विचार अवश्य आया होगा कि इसका नाम भला गुलाम वंश क्यों पड़ा। तो इसके जितने भी शासक थे वह किसी न किसी के गुलाम थे। जैसे कुतुबुद्दीन ऐबक किसका गुलाम था, तो जो हमारा कुतुबुद्दीन ऐबक है वो मोहम्मद गौरी का गुलाम था, ठीक है। इसी वजह से इस वंश में जितने भी शासक हुए सबको क्या कहा जाता है, गुलाम वंश के शासक में सबकी गिनती होती है, ठीक है। अब हम कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कुछ जानकारी हासिल करते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक, इसका कार्यकाल क्या था, 1206 से 1210 तक का था। ऐबक को चंद्रमा का देवता भी कहा जाता है और उसे कुरान पढ़ना सीख लिया था, इसी इसीलिए उसे कुरान खान कहा जाता है। उसको सारा कुरान उसकी ज़बानी याद था, इसीलिए उसको क्या कहा जाता है, कुरान खान के नाम से भी जाना जाता था। ऐबक को बख्तियार काकी के नाम से दिल्ली में कुतुब मीनार की नींव रखवाई थी। अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा भी बनाया था, ठीक है। बख्तियार काकी, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, यह इनके गुरु थे और इन्हों के इन्हीं के नाम पे, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे ही कुतुब मीनार का नींव, मतलब कुतुब मीनार का नाम इन्होंने रखा था और उसकी नींव डाली थी। और साथ साथ इन्होंने अजमेर अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा भी बनाया था। ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर को बनाई। ऐबक की मृत्यु पोलो खेलते हुए घोड़े से गिरकर हो गई, जिसको हम लोग चौगांग भी कहते हैं, ठीक है। अब हम अगले इल्तुतमिश, उसके शासनकाल की बात करते हैं। तो उसका 1210 से 1236 तक इल्तुतमिश का शासनकाल रहा, ठीक है। इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहलाता है। इल्तुतमिश का शासनकाल 1210 ईस्वी से 1236 ईस्वी तक 26 वर्ष तक का रहा। इल्तुतमिश का पूरा नाम क्या है, शम्स उल दीन इल्तुतमिश था, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। इल्तुतमिश का पूरा नाम आप लोग याद कर लीजिए। इल्तुतमिश ने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया था, ठीक है। जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसने किसे बनाया था, तो उसने लाहौर को बनाया था। और इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी किसे बनाई, तो दिल्ली को बनाई, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ हम उन इमारतों के बारे में चर्चा करेंगे जिसको इल्तुतमिश ने बनवाया है, ठीक है। भारत में पहला मकबरा इल्तुतमिश ने दिल्ली में स्वयं के मकबरे का भी निर्माण कराया जो स्किच शैली में बनाया। भारत में पहला मकबरा जिस जो कहाँ पे है, दिल्ली में है। इल्तुतमिश ने स्वयं के मकबरे के लिए उसका निर्माण कराया जो स्क्रिच शैली में है। कुतुब मीनार को इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। देखिए नींव किसने डाली थी, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने डाली थी, लेकिन उसको पूरा किसने किया, तो किसने किया? इल्तुतमिश ने। अजमेर की मस्जिद का भी निर्माण कराया। इल्तुतमिश को भारत में गुंबद निर्माण का पिता कहा जाता है। देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुंबद निर्माण का पिता भारत में किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? इल्तुतमिश को। उसने सुल्तान गढ़ी का भी निर्माण कराया था, ठीक है। आगे अब हम उसकी मृत्यु देखेंगे। तो बयाना पर आक्रमण करने करने जाते समय इल्तुतमिश रोगग्रस्त हो जाने के कारण 30 अप्रैल 1236 को उसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। कहाँ जा रहा था वो? बयाना पर आक्रमण करने के लिए जा रहा था और उसका स्वास्थ्य सही नहीं रहता तो उसकी वहीं पे मृत्यु हो जाती है। अगला रजिया सुल्तान का शासनकाल। इसका शासनकाल 1236 से 1240 तक रहा। रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की क्या थी? पुत्री थी, जो अपने भाई फिरोज शाह के बाद राजगद्दी पर बैठी थी। यह हमारे भारत की पहली महिला शासिका थी जिसने पर्दा प्रथा और पुरुष के वस्त्र पहनकर क्या किया? युद्ध का परा परागण अपना दिखाया, ठीक है। तो अभी भी इसके बारे में देखते हैं। रजिया सुल्तान ने पर्दा प्रथा का विरोध किया। उस समय जब मुस्लिम की स्त्रियां जो थी वो पर्दे में, वो तो आज भी रहती हैं, आज भी पूरी तरह से पर्दा प्रथा का अंत नहीं हुआ है। फिर उस समय सोचिए, उस समय जब उनको चार दीवारी में रखा जाता था, उस समय रजिया सुल्तान ने क्या किया? पर्दा प्रथा का विरोध किया। रजिया सुल्तान ने पुरुषों की पोषण पहनना शुरू किया, जो वस्त्र पुरुष पहनते थे वही कपड़े पहनना वो उन्होंने भी शुरू किया। रजिया सुल्तान ने हाथी की सवारी करके राज्य का दौरा करना भी शुरू किया और यह इनकी मृत्यु कैथल जो हरियाणा हरियाणा में है वहाँ पर हुई है, ठीक है। अगले हमारे इसमें आएंगे गुलाम वंश में बलबन। इनका कार्यकाल बारह सौ पैंसठ से बारह सौ छियासी तक का रहा है, ठीक है। बलबन वह कुरान के नियमों को शासन व्यवस्था का आधार मानता था। उसके अनुसार सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि होता है, ठीक है। बलबन ने सुल्तान की प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए रक्त और लौह की नीति अपनाई। यह भी क्वेश्चन पूछा है कि रक्त और लौह की नीति किसने अपनाई, तो बलबन ने। उसे सिजदा और और पैबोज जैसी व्यवस्था भी लागू की। बलबन के दरबार में निरोज त्योहार काफी धूमधाम से मनाया जाता था। बलबन ने अपने चचेरे भाई शेर खां को जहर देकर मरवा डाला। बारह सौ पचासी ईस्वी में मंगोलों के तैमूर खां के नेतृत्व में सुल्तान पर आक्रमण किया, जिसमें बलबन का पुत्र मोहम्मद मंगोलों से लड़ता हुआ मारा गया। अपने पिता की मृत्यु का बलबन को बहुत गहरा आघात पहुंचा और शीघ्र ही वह भी मृत्यु को प्राप्त हुआ। उसकी मृत्यु बारह सौ छियासी ईस्वी में हो गई, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। और ऐसी और भी वीडियो पाने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching my video.